नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 6 मार्च के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट रहने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है वो हम लोग HPU UG first, second और थर्ड ईयर की जो एग्ज़ाम होने हैं उनकी डेट शीट के बारे में जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ HPU B.Ed admit card के बारे में भी जो है वो अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ Himachal Pradesh public service commission Shimla में जो है वो वैकेंसीज निकली हुई हैं, तो उनके रिगार्डिंग भी अपडेट रहेगा। इसी के साथ Sardar Patel University मंडी के जो यूजी फर्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन फॉर्म हैं उनकी डेट के बारे में बात करेंगे कि वो कब तक यहाँ पे जारी हो जाएंगे, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ HPU UG के जो स्पेशल चांस मिला हुआ है जिन भी स्टूडेंट्स को, उनके एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो भी यहाँ पे एक्सटेंड हो गई है, तो उनके रिगार्डिंग भी अपडेट रहेगा। इसी के साथ Sardar Patel university Mandi UG first year का जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है उसके रिगार्डिंग भी बात जो है वो करेंगे। इसी के साथ HPU UG first, second और थर्ड ईयर के जो री इवैल्यूएशन और री अपेयर के रिजल्ट्स हैं वो कब तक यहाँ पे जारी हो जाएंगे, तो उनके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ प्रदेश में जो है वो दो सौ छियासी स्कूल डी नोटिफाई करने की तैयारी में जो है वो सरकार है, तो उसके रिगार्डिंग भी अपडेट रहेगा। इसी के साथ कुछ एक परीक्षाओं के लिए जो है वो HPU फ्री में भी यहाँ पे कोचिंग देने जा रहा है, तो उनके रिगार्डिंग भी अपडेट जो है वो रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे Himachal Pradesh public service commission Shimla की बात करें तो जिला भाषा अधिकारी के पद के लिए करें आवेदन, कॉलेज कैडर के लिए 15 मार्च से होंगे इंटरव्यू। तो लोक सेवा आयोग में नौकरी, तो हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से जिला भाषा अधिकारी के पद के साथ कॉलेज कैडर के पद भी जो है वो भरे जा रहे हैं। यानी प्रदेश में लंबे समय से भर्ती का इंतजार कर रहे युवाओं के पास सुनहरा जो है वो मौका है। जिला भाषा अधिकारी के पद के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें दूसरी श्रेणी में संस्कृत या हिंदी में एमए की डिग्री होना जरूरी है। इसके लिए 18 से लेकर 45 वर्ष की आयु जो है वो एज एलिजिबिलिटी रखी गई है। लोक सेवा आयोग की वेबसाइट के जरिए ऑनलाइन जो है वो इसके लिए आवेदन किया जा सकता है। इसी के साथ हिमाचल प्रदेश के कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पर्सनैलिटी टेस्ट या जो इंटरव्यू हैं वो यहाँ पे 15 मार्च से जो है वो शुरू होने जा रहे हैं और ये जो इंटरव्यू हैं वो 15 मार्च से लेके जो है वो 25 मार्च तक चलेंगे। तो जो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ये इंटरव्यू यहाँ पे होंगे, इसके लिए जो आयोग है उसने शेड्यूल जो है वो तैयार कर लिया है और जो जिसकी लिस्ट जो है वो आप लोग Himachal Pradesh public service commission Shimla की वेबसाइट पे जाके भी जो है वो देख सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो प्रदेश में दो सौ छियासी स्कूल डिनोटिफाई करने की तैयारी, तो कैबिनेट में लिया फैसला, 228 प्राइमरी और छिवंजा मिडिल स्कूल होंगे शामिल। तो पूर्व जयराम सरकार के समय आखिरी महीने में खोले गए सरकारी स्कूलों को लेकर कैबिनेट में फैसला हुआ है और इसके लिए जो शिक्षा मंत्री है उन्होंने जानकारी दी है कि जो प्रदेश में दो सौ छियासी स्कूल हैं उनको यहाँ पे डी नोटिफाई किया जाएगा, जिसमें जो है वो दो सौ अट्ठाईस प्राइमरी और छप्पन जो है वो मिडिल स्कूल जो है वो रहेंगे। इसी के साथ नए खुले अठारह कॉलेजों को भी जो है वो यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो HPU देगा एच ए एस के जो प्री एग्ज़ाम होगा उसकी और इसी के साथ नीट व बी टेक के प्रवेश परीक्षा के लिए कोचिंग पच्चीस मार्च तक जो है वो इसके लिए जो अप्लाई है वो कर सकेंगे स्टूडेंट, और कोचिंग जो है वो तीन अप्रैल से यहाँ पे शुरू होगी। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय जो है वो यहाँ पे एच एस की जो प्री एग्ज़ाम होगा उसी के साथ नीट व बी टेक की प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे उम्मीदवारों को कोचिंग प्रदान करेगा। तो इसके लिए जो है वो कोचिंग का शेड्यूल यहाँ पे जारी कर दिया गया है। एच एस की प्रारंभिक परीक्षा के लिए कोचिंग तीन अप्रैल से दो जून तक दी जाएगी। इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है वो पच्चीस मार्च तय की गई है। इसके बाद कोचिंग के लिए चयनित उम्मीदवारों की सूची अट्ठाईस मार्च को जारी की जाएगी। इसके अलावा नीट व बी टेक की परीक्षा के लिए भी जो है वो यहाँ पे कोचिंग दी जाएगी और इसके लिए जो कोचिंग की डेट रहेगी वो तीन अप्रैल से लेकर सतारह मई तक जो है वो रहेगी। इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि भी पच्चीस मार्च तय की गई है। इसके बाद जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनकी जो लिस्ट है वो उनतीस मार्च को जारी कर दी जाएगी। तो यहाँ पे कोचिंग के लिए जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व पिछड़ा वर्ग तथा सामान्य वर्ग के विद्यार्थियों को ये प्रदान की जाएगी। तो इसमें जो भी एस सी, एस टी, इसी के साथ ओ बी सी और जनरल के जो भी स्टूडेंट हैं जो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस में आते हैं उनको ये कोचिंग जो है वो दी जाएगी। तो ये जो है इसके लिए जो कोचिंग की फ़ीस रहेगी वो पच्चीस सौ रुपये महीना रहेगी। तो जो भी यहाँ पे इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं और, और अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो यहाँ पे पच्चीस मार्च तय की गई है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका H P U G special chance वाले स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है। तो जो भी H P U G special chance वाले स्टूडेंट हैं उनके जो एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वो यहाँ पे एक्सटेंड जो है वो कर दी है। तो अब जो भी स्टूडेंट है वो बारह मार्च तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी B A, B S C, B com Shastri के अंडर रूसा सिस्टम के एकेडमिक सेशन दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक के बैच थे उनको जो भी यहाँ पे स्पेशल चांस मिला हुआ है वो अब जो है वो बारह मार्च तक अपने एग्जामिनेशन फॉर्म जो वो फिल कर सकते हैं। इसी के साथ दूसरे स्पेशल चांस में यहाँ पे जो भी B A, B S C, B com and Shastri के दो हज़ार सोलह सतारह और सतारह अठारह के जो सेमेस्टर सिस्टम के स्टूडेंट थे उनको भी जो स्पेशल चांस मिला हुआ है उसके एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जो है वो यहाँ पे बारह मार्च कर दी गई है। तो वो भी यहाँ पे अपने जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो बारह मार्च तक यहाँ पे फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट अब अगर हम लोग यहाँ पे Sardar Patel University मंडी की बात करें तो यहाँ पे जो उन्होंने रजिस्ट्रेशन फॉर्म जारी करे थे B A, B S C, B com first year के स्टूडेंट्स के लिए, जो यहाँ पे कुछ एक स्टूडेंट जो थे वो फेल हो गए थे और उनके कॉलेज जो है वो अब Sardar Patel University मंडी के अंडर आते हैं, तो उनके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करने के लिए जो है वो Sardar Patel University मंडी ने मौका दिया था। और इसी के साथ कुछ एक ऐसे स्टूडेंट्स थे जिनका रजिस्ट्रेशन पहले नहीं हुआ था, उनको भी ये मौका जो है था वो दिया गया था, जिसके लिए जो लास्ट डेट थी वो यहाँ पे 5 मार्च 2023 रखी गई थी रजिस्ट्रेशन के लिए। लेकिन अभी भी जो आप लोग देख सकते हो कि जो Sardar Patel University मंडी की वेबसाइट है वहाँ पे जो है वो ये एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने का ऑप्शन जो है वो आ रहा है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि जो आपके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म थे उनको फिल करने का ऑप्शन अभी भी आ रहा है। आज जो है वो 6 मार्च है, लेकिन ऑप्शन अभी भी चला हुआ है। तो जो भी कुछ एक कैंडिडेट रह गए हैं वो जल्दी से जो है वो यहाँ पे जाके अपने रजिस्ट्रेशन जो है वो करवा ले। तो जैसा कि आपने देखा कि जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो फिल हो रहे हैं अभी भी। अब बात करें कि जो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म है Sardar Patel University मंडी के यूजी फर्स्ट ईयर के, वो कब तक यहाँ पे फिल होंगे। तो अभी जन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं, उसके बाद आप लोगों के जो भी कैंडिडेट स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे उनके रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होंगे और उसी के बाद जो है वो उनके एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पे फिल होंगे। तो अभी भी रजिस्ट्रेशन जैसे साइट पे ऑप्शन आ रहा है, चले ही हुए हैं, तो अभी भी यहाँ पे मे बी रजिस्ट्रेशन चलेंगे। और आपके जो भी एग्जामिनेशन फॉर्म है आप लोग यहाँ पे देखो कि जो मार्च थर्ड वीक है उसी तक जो है वो फिल होंगे, उसी समय जो है वो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करने का ऑप्शन जो है वो आ सकता है। मार्च थर्ड या फोर्थ वीक में ऑप्शन आ जाएगा। और जो भी आपके एग्ज़ाम हैं उनका शेड्यूल जो है वो अप्रैल और मई में ही जो है वो बनेगा। तो इसके रिगार्डिंग जैसे कोई और भी ऑफिशियल अपडेट आएगा तो मैं आपको जो है वो एक बार फिर से यहाँ पे इन्फॉर्म जो है वो कर दूंगा। तो आप लोग अभी यही लगा के चलो कि जो भी आपके एग्जामिनेशन फॉर्म है Sardar Patel University मंडी के यूजी फर्स्ट ईयर के, वो यहाँ पे थर्ड और फोर्थ वीक में मार्च में ही फिल होंगे और जो एग्ज़ाम है वो अप्रैल और मई में जो है वो स्टार्ट होंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे बड़े ज़्यादा स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे कि जो HPU UG के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर के स्टूडेंट थे वो बता बोल रहे थे कि उनकी डेट शीट कब तक आएगी, उनके एग्ज़ाम कब तक होंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि प्रैक्टिकल के लिए शेड्यूल आ गया है, तो छः से यानी कि आज से जो है वो प्रैक्टिकल यहाँ पे शुरू होने जा रहे हैं। और जो आपके एग्ज़ाम है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि अप्रैल और मई दो हज़ार तेईस में जो है वो करवाए जाएंगे। तो आपके जो भी एग्ज़ाम है अप्रैल मई में ही जो है वो करवाए जाएंगे। और इसके रिगार्डिंग जो भी डेट शीट है आपकी डेट शीट यहाँ पे मार्च सेकंड वीक या थर्ड वीक में जो है वो जारी हो सकती है। तो जो भी मोस्ट प्रॉपरली चांस है आपकी डेट शीट यहाँ पे मार्च सेकंड वीक यानी कि इस वीक में जो है वो जारी हो सकती है। तो पंद्रह से पहले पहले आपकी डेट शीट यहाँ पे जारी हो जाएगी। तो इसके रिगार्डिंग जैसे ही कोई और भी अपडेट आएगा तो मैं आपको जो है वो बाय वीडियो बना के एक बार फिर से यहाँ पे इन्फॉर्म जो है वो कर दूंगा। नेक्स्ट अब अगर हम लोग यहाँ पे HPU UG first second third year के जो री इवैल्यूएशन और री अपीयर के रिजल्ट्स हैं उनकी बात करें कि जो अभी पेंडिंग रिजल्ट चले हुए वो कब तक यहाँ पे जारी होंगे, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि जो लास्ट डेट है यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की वो बारह मार्च रखी गई है। तो आप लोगों के जो भी रिजल्ट है वो बारह मार्च से पहले पहले यहाँ पे जो है वो अपडेट हो जाएंगे। तो आप लोगों ने एक और चीज़ यहाँ पे देखी कि एक दो दिन पहले जो है वहाँ पे रिजल्ट वाला ऑप्शन नहीं आ रहा था, या कुछ एक स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनके जो मार्क्स हैं वो शो नहीं हो रहे हैं। जैसे थर्ड ईयर के कुछ एक स्टूडेंट्स मुझे बता रहे थे कि उनके मार्क्स वहाँ पे शो नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे ऐसा तब होता है जैसे पहले भी कई बार हो चुका है कि वहाँ से रिजल्ट वाला ऑप्शन चला जाता है या जो आपके मार्क्स हैं वहाँ पे कुछ और ही मार्क्स शो होते हैं या मार्क्स वहाँ पे स्टार स्टार आ जाता है, आपके मार्क्स शो नहीं हो पाते। ये ऐसा तब होता है जब HPU वाले रिजल्ट अपडेट कर रहे होते हैं। तो आपके जैसे अभी एक दो दिन पहले भी ऐसा हुआ था, तो अभी आप लोग होप लगा सकते हो कि विद इन थ्री फोर डेज़ में आपका रिजल्ट जो है वो जारी हो जाएगा, या आज भी जो है वो हो सकता है। तो तीन चार दिन के अंदर आपके रिजल्ट यहाँ पे जारी हो जाएंगे। और लास्ट डेट भी यहाँ पे HPU ने बारह मार्च रखी गई है, तो या इससे पहले पहले आपके रिजल्ट यहाँ पे जारी हो जाएंगे। अगर किसी के रिजल्ट डिले भी होते हैं तो उन लोगों ने भी टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि उसके बाद भी वो अपना यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो ईजिली जो है वो फिल कर पाएंगे वो सारे लोग। तो आपके जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो भी फिल हो जाएंगे और आपका रिजल्ट जो है वो भी आ जाएगा। और अभी भी एग्ज़ाम जो है वो अप्रैल मई में ही स्टार्ट होंगे, तो अप्रैल या तो फर्स्ट वीक या मे भी यहाँ पे होप आप लोग यही लगा के चलो कि अप्रैल सेकंड वीक तक ही या दस के बाद ही जो है वो आपके यहाँ पे एग्ज़ाम जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं। बाकी जैसे ही डेट शीट आएगी मैं आपको एक बार फिर से जो है बाई वीडियो इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी आप लोगों के जो रिजल्ट है वो अभी अपडेट होने ही वाले हैं, क्योंकि जैसा मैंने आपको अभी भी बताया कि जैसे रिजल्ट का ऑप्शन चला जाएगा या आपके मार्क्स वहाँ पे शो नहीं होंगे, तो ऐसा तभी होता है जब रिजल्ट आने वाला होता है। तो आपका रिजल्ट जो है वो आप होप लगा के चल सकते हो कि बारह से पहले पहले यहाँ पे जारी हो जाएगा। नेक्स्ट, अब अगर हम लोग यहाँ पे H P U PG admit card की बात करें तो कुछ एक के एडमिट कार्ड जैसे मैंने आपको वीडियो बनाई थी वहाँ पे अपडेट हो गए हैं और डाउनलोड कैसे करने हैं इसके रिगार्डिंग भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जो कि आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके देख सकते हो। बाकी उसका लिंक जो हम आपको आई बटन पे दे दूंगा। और कुछ एक स्टूडेंट्स के अभी एडमिट कार्ड जैसे पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर के नहीं आए होंगे तो उनके एडमिट कार्ड जो है वो एक दो दिन में यहाँ पे अपलोड जो है वो हो जाएंगे। इसी के साथ HPU B.Ed के एडमिट कार्ड की बात करें तो अभी वो एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए हैं। जैसे ही HPU B.Ed 1st semester के एडमिट कार्ड जारी होंगे मैं आपको जो है वो एक बार फिर से यहाँ पे वीडियो बना के इन्फॉर्म जो है वो कर दूंगा। तो दोस्तों ये हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे। इसी के साथ अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आती है, किसी का कोई डाउट है या किसी की कोई क्वेरी है तो आप लोगों ने मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो भी आपका डाउट या क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने वहाँ पर मुझे एक पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पर मैं आपके डाउट या क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो वो करूँगा। धन्यवाद।